आज के इस वीडियो के इंदर हम लोग देखने माले एक 55,000 रुपीज का PC बेल्ड सभी कॉंपरेंट्स के बारे हम बात करेंगे सो वाइस वीडियो वेंट तर देखते रहे ना तो हेलो गैस वेलकाम बैक टो माडेक्स कंपीडर्स मेरा नाम है सार तक इस PC बेल्ड को और करा है हमारे सुदेव भाई ने जूखी रहने वाले हैं असाम के तो असाम में हम लोग इस PC बेल्ड को भेजने वाले हैं बाकी आपका बजट अगर इसी के आसपस में लाई करते हो और अगर एक ऐसा PC बिल्ड करना चाहते हैं जिसमें कि आपको अभी फिलाल ग्राफिक्स काड नहीं चाहिए बठा ऐसा PC बिल्ड हो जाए कि आपको CPU इंटेंसिव कुछ भी काम करना है या फिर जैसे आप म्यूज इस टाइप का PC बिल्ड है क्योंकि इसमें बाकी सब कॉंपोनेंस तो काफी बड़िया लगे हैं क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड इसमें बाद में लगाया जाएगा तो सब चीज के बारे में बात करेंगे लेकिन उसे पर आपको भी ऐसी कोई कमाल का PC बिल्ड करवाना हो तो हुआ हमारी से बात कर सकते स्क्रीन पर आपको वारी कॉंटाक्ट नंबर्स देखने को मिल जाएंगे 701-805-001-9403-90290 इन नंबर्स के उपर कॉंटाक्ट करके आप हमारी से बात कर सकते वह आपको बड़े तरीके से गाइड करते कि आपके बजट एंड आपके रिक्वा वेब से वेबसे डिर्क्ट ली जा करके आपको पर कर सकते हो झाले को मिल जाते चलिए के शुरुआत करते हैं बात करते हैं सबसे पहले हमारे प्रोसेसर की बारे में यहां पर हम लोगों नहीं पर रहे हैं इंटेल के कोर आई 513 जनेरेशन के अपर बेस्ट प्रोसेसर काफी बढ़िया कोर एंट थ्रेट काउंट के साथ में आने वाले काफी शांदार सीपी यहां पर हो जाता हैं अच्छा ही सीपी के साथ में यहां पर मदर बोर्ड पेर करा है यह आ जाता है हमारा MSI की तरफ से उनका PRO B760 MA Wi-Fi DDR4 मदर बोर्ड शांदार मदर बोर्ड है जो कि मारे i5-13500 प्रोसेसर को बड़े तरके से यहां पर हैंडल कर लेता है और DDR4 RAM की सपोर्ट के साथ में यहां पर ही आता है अब यह मदर बोर्ड जो DDR4 और DDR5 दोनों ही वर्जन के अंदर आपको मिल 3200 MHz के उपर क्लॉक्ट है अभी फिलाल सिंगल स्टिक हमारे कस्टमर भाई साब ने यहां पर ली है क्योंकि जैसे कि मैं आपको होता है कि बाद में बजट जब उनका बढ़ेगा तो यहां पर ग्राफिक्स कार्ड भी आडाउन करेंगे और भी RAM स्टिक्स यहां पर बहुत यहादा शांदार एयर कूलर है यहाँ पर ब्लैक वाला वर्जन हम लोगोने इस एयर कूलर का यहां पर यूज करें देख सकते हैं पूरी थीम हमारी यहां पर भाई रखी भी आपको इस ने मिलती बट भाई बाद में जब उनका budget increase होगा तो hard drive और SSD अगर उनको लगानी हो तो वह definitely यहाँ पर कर सकते हैं अब बात करतेगा इस power supply के बारे में तो हम लोगों नहीं हाँ पर इस करें deep cool की तरफ से उनकी PK 650D power supply 80 plus bronze certification के साथ में यहाँ पर आती है अब फाइनली बढ़ते हैं यहाँ पर हमारी cabinet की तरफ सो हम लोगों नहीं हाँ पर काफी budget friendly cabinet का यूज करें जुकि आयती है और फ्रेंट में आपको मेश भी मिल जाती है और थोड़ सी बिल्ड क्वालिटी आपको कम मिलती है बट भाई फीचर भर भर के मिल जाता है इस cabinet के साथ में और थीन अजार रुपे में और क्या ही लोग है आप सो ओवराल उस प्राइस पॉइंट के साब से काफी बढ़िया है यह cabinet बस तो वाई यही था पूरा हमारा 55,000 रूपीस का PC विल्ड आपको कैसे लगा में नीचे comment section में दर ज सारी डीटेस आपको नीचे मिलेगे description के अंदर बिलिंग कैसे कर रहे वीडियो के अंदर एक और निगामाल के PC विल्ड के साथ में सब तक के लिया, thanks for watching